नमस्कार स्वागत है आप सभी का इंडिया न्यूस के डिजिटरल प्लैटफॉर्म पर मैं हूँ आपके साथ जयाबाठक पस्ची मंगाल में जैसे जैसे चुनाओं के दिन नजदीक आ रहे हैं वैसे वैसे नेताओं के जवान अब आउट अफ पंट्रोल होने लगे हैं भासपार देश जीलिव गोस ने अब ऐसा ही एक विवादित बयान दे दिया है जिसको लेकर सोसल मेडिया पर उनकी जम कर किर्किरी हो रहे है दरसल पस्ट्री मंगाल की जो मुख्य मंद्री है ममताब अनरजी वो पिछले कुछ दिनो में अन्दी ग्राम में एक रैली में गई हो थी पर उनके साथ एक हाथसा हो गया उन्होंने कहा कि उन पर जान बूछकर हमला किया गया है उतने चुना आयोग ने खारिच डिया और कहा जा रहा है कि एक हाथ में फायज रगता घडम हैं। इस बाद उन्हें पर चोट लग गई इस के विवाधित दाायीं उन्होंने एक जब कि दूसरा दिखाने के लिए खुला रखा गया है किसी को इस तरह साड़ी पहने नहीं देखा उन्होंने कहा अगर उन्हें दिखाने के लिए पैर का प्रदर्शन करना है तो वह बर्मुडा पहन सकती है इससे ज्यादा बहतर तरीके से नजार आएगा फिर क्या था हुए त्रिनमूल कॉंग्रिस टीमसी ने बंगाली में किये एक ट्विट में कहा हम दिलीव घोस से ऐसे ही अस्तर हिन टिपडियों की उमीद कर सकते हैं इसमें कहा गया कि एक महिला मुख्यमंत्री के बारे में उनकी निंदन ये टिपड़ी ये थावित करती है कि बंगाल म में भास्पा के नेता नहीं जानते कि महिलाओं के प्रती सम्मान कैसे दिखाना है पंगाल में माताएं और बहने ममताब एनरजी के इस अपमान का दो मई को उची जबाब देंगे हम आपको बता दें कि ये जो बयान बाजी है ये कोई आईवेस में निकली हुई बात नहीं है ये दर असल बीजेपी की सोची समझी रणनिती के तहत ही की जा रही है पस्ची मंगाल की मुख्यमंत्री को जिस तरह से चोट लगा हुआ है उचोट लगने के बाद वो विलच नहीं ना चला जाए इसी को समझते हुए बेजेपी के जो स्टेट लीडर है उन्होंने एक तरह से कमान ले ली है वो बंगाल की जनता के मन में ये बात गहराई से डाल देंगे कि जो मुख्यमंत्री मंताब एनर्जी है उन्हें कोई चोट नहीं लगी है और उन्हें ऐसी क मैं को पता चलेगा जब विदान सभाज चुनाओं के नतीजे घुषित किया जाएंगे फिलाल के लिए इतना ही वीडियो आपको कैसी लगी हमें जरूर बताए वीडियो को लेकर अगर आपके मिन में कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में जरूर लिके वीडियो को ला